नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं रानी गुप्ता आपके साथ और बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि फिल्म क्रिटिक taran adarsh ने सीधे तौर पर bollywood को आईना दिखाया है और उन्होंने एक ट्वीट किया है और कहा है कि bollywood का असर देखने को मिल रहा है, क्योंकि laal singh chaddha जो मूवी है उसके Box Office का जो नंबर्स है यानी कि कलेक्शंस, उस पर साफ-साफ असर इस Boycott का देखने को मिल रहा है। इससे bollywood मुंह नहीं मोड़ सकती और इसको स्वीकारना होगा। इसी के साथ ही आपको बता दें कि लगातार फिल्म laal singh chaddha को लेकर के और इसी स-, इसी के साथ ही पूरे bollywood को लेकर के एक ऑडियंस के द्वारा Boycott का ट्रेंड चलाया जा रहा है और देखने को मिल रहा है कि पिछले लगातार दो तीन महीने से जो boycott lal singh chaddha किया जा रहा था Twitter पर, वो लगातार ट्रेंडिंग पे था और इसका असर ये हुआ कि आज जो थिएटर्स हैं वो खाली पड़े हैं। तेरह सौ से ज्यादा के शोज जो है laal singh chaddha के वो रद्द हो चुके हैं। इसी के साथ ही बहुत कम संख्या में जो लोग हैं वो इस मूवी को देखने के लिए सिनेमा घरों में पहुंच रही है। और अगर कमाई की बात करें तो तीसरे दिन तक इस मूवी ने सिर्फ और सिर्फ सत्ताईस करोड़ का ही आंकड़ा पार किया है। इसी के साथ ही अगर मूवी के बजट की बात करें तो एक सौ अस्सी करोड़ के बजट में ये फिल्म बनी है, लेकिन अभी तक ये मूवी जिस तरीके से रफ्तार पकड़ा है इसने, तो ऐसा कहा जा रहा है कि ये मूवी अपना बजट तक निकालने में काफी इसको मुश्किल होगा। इसी के साथ ही देखने को मिला था जहां Aamir Khan ने खुद कहा था कि लोग इस मूवी का बहिष्कार ना करें और इस फिल्म को अधिक से अधिक संख्या में देखें, तो वहीं Kareena Kapoor खान ने भी पिछले दिनों बयान दिया और कहा कि मुझे लगता है कि लोगों को यह फिल्म देखनी चाहिए और इसका बहिष्कार ना किया जाना चाहिए। आपको बता दें इससे पहले जब मूवी रिलीज नहीं हुई थी, ग्यारह अगस्त से पहले की बात करें तो ये दोनों ही एक्टर्स ये कहते थे कि Boycott ट्रेंड से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है Box Office collection में और इस मूवी की कहानी अच्छी है, लोग इसको पसंद करेंगे और अधिक से अधिक इसको देखने के लिए थिएटर्स में आएंगे। लेकिन जैसे ही मूवी रिलीज हुई, लोगों ने जो ट्रेंड चलाया था Boycott, उसका सीधा असर देखने को मिला। थिएटर्स पर लोग ना के बराबर नजर आए। इसी के साथ ही पूरा जो इफेक्ट है वो bollywood कलेक्शन में पड़ा, Box Office कलेक्शन पर पड़ा। देखने को मिला कि Boycott का असर जब Box Office पर पड़ने लगा और मूवी जो है बहुत कम कमाई कर रही थी, तब इन दोनों ही एक्टर का जो सुर है वो बदले बदले से नजर आते हैं और लोगों से ये अपील करते हुए नजर आते हैं कि इनकी फिल्मों को देखने के लिए वो थिएटर्स तक आए। आपको बता दें दरअसल taran adarsh बहुत अच्छा मूवी रिव्यू करते हैं, इसी के साथ ही वो जाने माने फिल्म क्रिटिक है और अक्सर फिल्मों को लेकर के और फिल्मों के कलेक्शंस को लेकर के वो अपने Twitter पर ये सारी जानकारी साझा करते हैं और इस वक्त उन्होंने जो ट्वीट किया है उसको लेकर के बॉलीवुड में काफी हंगामा देखने को मिल रहा है, क्योंकि उन्होंने सीधे तौर पर बॉलीवुड को आईना दिखाते हुए ट्वीट कर लिखा, stop being in denial about boycott calls not affecting film biz. The fact is, this boycott calls have made a dent and impacted the box office numbers of Laal Singh Chaddha, especially face it. यानी कि उन्होंने सीधे तौर पर कहा है कि ये जो असर है वो Box Office के कलेक्शन पर देखने को मिल रहा है, Boycott का असर, और इससे बॉलीवुड मुंह नहीं मोड़ सकता। इस सच को उन्हें अपनाना पड़ेगा, फेस करना पड़ेगा। आपको बता दें, बॉलीवुड एक्टर Aamir Khan की फिल्म laal singh chaddha का Box Office पर बुरा हाल होने के बाद फिल्म क्रिटिक taran adarsh ने अपना बयान दिया है। उन्होंने कहा कि कभी भी बहिष्कार के आह्वान को हल्के में नहीं लिया जाना चाहिए। इसी के कारण आज laal singh chaddha का बुरा हाल हो चुका है। उन्होंने कहा कि Boycott के आह्वान को नकारना बंद करें कि इससे फिल्मों पर कोई असर नहीं पड़ता। कबूल करो कि बहिष्कार के इस आह्वानों से Box Office पर फर्क पड़ता है, खासकर laal singh chaddha के मामले में ये हुआ है। अब इसका सामना करें। आपको बता दें कि laal singh chaddha फिल्म अपनी रिलीज के पहले से ही लगातार Boycott के कारण काफी चर्चा में रही है। लोग इस फिल्म पर बात जरूर कर रहे हैं, लेकिन इसे देखने नहीं जा रहे हैं। शुक्रवार को फिल्म के बिजनेस की बात करें तो इस फिल्म ने 6 से 7 करोड़ का आंकड़ा किया था। इसी के साथ ही इसके पहले दिन की कमाई की बात करें तो फिल्म ने 12 करोड़ का बिजनेस किया था। इस तरीके से पहले दिन की अपेक्षा दूसरे दिन के बिजनेस में 40% से अधिक की गिरावट साफ-साफ देखी गई। आपको बता दें कि थिएटर में लोगों की अनुपस्थिति को देखते हुए देश भर के कई सिनेमाघर के मालिकों ने शुक्रवार के लिए इसके 1300 से ज्यादा के शोज कैंसिल कर दिया था। वहीं फिल्म रिलीज के दूसरे दिन यानी कि शुक्रवार को दोपहर से पहले कई शोज भी दर्शक नहीं देखने गए थे। पहले दिन कुछ ऐसे भी शो रहे जिनमें सिर्फ 10-12 दर्शक ही फिल्म देखने पहुंचे थे। आपको बता दें कि फिल्म की रिलीज से पहले Aamir Khan इस बहिष्कार के आह्वान को देख बहुत ज्यादा परेशान हो गए थे। उन्होंने बयान भी दिया था और कहा था कि लगातार मुझे, मैं कई दिनों से सो नहीं पा रहा हूं, काफी ज्यादा नर्वस हूं और ये फिल्म जब रिलीज होगी और अच्छा बिजनेस करेगी तभी मैं चैन से सो पाऊंगा। इसी के साथ ही वो लगातार दर्शकों से कह रहे थे कि उनकी फिल्म को देखा जाए, लेकिन इस विनती का असर फिल्म रिलीज के बाद भी देखने को नहीं मिला और हाल भी वही रहा। और सभी ने देखा कि किस तरीके से बुरी तरीके से ये मूवी जो है Box Office पर फ्लॉप साबित हो रही है। फिल्म के प्रदर्शन को देखते हुए Kareena Kapoor खान ने एक इंटरव्यू में लोगों से इस फिल्म का Boycott न करने की भी विनती की थी। उन्होंने कहा कि कृपया इस मूवी का बहिष्कार न करें।
लोगों का यह वास्तव में अच्छे सिनेमा का बहिष्कार करने जैसा होगा और लोगों ने इस पर बहुत मेहनत की है। ढाई साल से इस फिल्म पर 250 लोगों ने काम किया है। आपको बता दें कि ये फिल्म हॉलीवुड की Oscar winning film Forrest Gump का हिंदी वर्जन है, लेकिन इसके बावजूद अगर हम हॉलीवुड की बात करें तो हॉलीवुड में इस मूवी ने ऑस्कर जीता था, लेकिन हिंदी में जिस तरीके से इस मूवी को बनाया गया, रीमेक किया गया, तो ये मूवी जो है वो थिएटर्स पर लोगों को आकर्षित नहीं कर पा रही है। ऑडियंस जो है थिएटर्स पर नहीं जा पा रहे हैं। Box Office पर भी इस मूवी ने कोई खास कमाल नहीं किया है। आपको बता दें वहीं जहां Taran Adarsh ने Boycott के बारे में लेकर के bollywood को नसीहत दी, तो इससे पहले भी जब फिल्म laal singh chaddha का रिव्यू उन्होंने किया था तब भी उन्होंने यही कहा था कि ये मूवी जो है बहुत ही ज्यादा डिसअपॉइंटिंग है। और इसी के साथ ही उन्होंने Aamir Khan की एक्टिंग को लेकर भी बातें कही थी और कहा था कि ये नॉर्मल एक्टिंग जो है वो पहले भी मूवीज में कर चुके हैं, लेकिन कुछ नया देखने को नहीं मिला। इसी के साथ ही अगर रेटिंग की बात करें तो उन्होंने इस फिल्म को मात्र तीन स्टार दिए थे। इसी के साथ ही कई सारे मूवी क्रिटिक ने भी इस मूवी को सिर्फ दो या तीन रेटिंग ही दिया था। इसी के साथ ही एक्टिंग को लेकर भी तमाम जो मूवी क्रिटिक्स हैं उन्होंने सीधे तौर पर कहा था कि Aamir Khan कहीं ऐसा लगता है कि ओवर एक्टिंग कर रहे हैं या फिर ऐसा लगता है कि वो धूम थ्री, पीके और गजनी जैसे किरदारों से उभरे नहीं हैं, निकले नहीं हैं और सेम किरदार laal singh chaddha में भी निभाते हुए नजर आए थे। krk यानी कि कमाल आर खान की बात करें तो वो भी मूवी क्रिटिक हैं, मूवी रिव्यूज करते हैं और bollywood एक्टर भी हैं। तो उन्होंने भी इस फिल्म को लेकर के अपना रिव्यू दिया था और इसको लेकर के पूरी तरीके से बोरिंग बताई थी इस मूवी को और कहा था कि इस मूवी को सिर्फ पाकिस्तान को अच्छा दिखाने के लिए या कि यानी कि पाकिस्तान कितना अच्छा मुल्क है, बस इस चीज को दिखाने के लिए इस मूवी को पंद्रह से बीस मिनट तक ज्यादा खींचा गया। इसी के साथ ही इस फिल्म का एक और सीन वायरल हो रहा है जिसमें कि Aamir Khan से जब एक पाकिस्तानी युवक ये पूछता है कि मैंने आज तक तुम्हें कभी पूजा पाठ करते हुए नहीं देखा है, तो इस पर Aamir Khan ये कहते हैं कि पूजा पाठ करने से मलेरिया होता है और ये बात उनकी मां ने बोला था। और ये जो मूवी का क्लिप है वो काफी ज्यादा सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है और लोग एक बार फिर से इस मूवी को लेकर के Boycott कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि इतने ज्यादा Boycott करने के बाद उनके पुराने बयान वायरल होने के बावजूद Aamir Khan को कोई सीख नहीं मिली है और वो इस मूवी के जरिए यही बताने की कोशिश कर रहे हैं कि एक बार फिर से हिंदू धर्म का मजाक उड़ाते हुए नजर आ रहे हैं और ये कह रहे हैं कि पूजा पाठ करने से मलेरिया होता है। तो देखने को मिला है कि ग्यारह अगस्त से पहले जब ये मूवी रिलीज नहीं हुई थी तब Boycott का इतना ज्यादा असर पड़ा और इसके बाद जब से ये क्लिप वायरल हो रही है तो उसके बाद भी अगर दूसरे तीसरे दिन के बिजनेस की बात करें तो वो भी लगातार ये बिजनेस गिरता जा रहा है। आपकी इस खबर पर क्या राय है हमारे Comment सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।